हेलो दोस्तों अभी आई आई बीएफ ने जो आपका सीए आई बी का जो इलेक्टिव पेपर था उस पर कुछ एमेंडमेंट किये हैं कुछ कोर्सेस को डीलिस्टेट कर दिया चलिए देखते हैं वो कौन कौन से कोर्सेस जिनको डीलिस्ट किया उसके पीछे क्या रीजन है य यह में और जून एक्जामिन इसके लिए आया है तो जब हम इसको देखा रहा है कि कौन से वो इलेक्टिव है जो अब आप चूज नहीं कर पाएंगे देखिए पहले जो है 11 एक्टिव हुआ करते थे अब जो है केवल 6 एक्टिव रह गए और मेरा मानने है कि यह बहुत अच्छा डिशियन लिया क्योंकि जब भी कोई हम से कहता था कि सर इंटरनेशनल बैंकिंग का कोर्स है चलिए तो जो 11 एक्टिव होते थे 11 एक्टिव में से अब 6 एक्टिव कर दिया है और जब भी कोई हम से यह पूस्ता था कि सर यह कोर्स क्या है यह कोर्स तो हम लोग कहते हैं कि कॉमन क्या है जैसे इंटरनेशनल बैंकिंग अगर हम बात करते हैं तो इंटरनेशनल बैंकिं को हटा दिया है cooperative banking जो की somewhat एक तरह से इधर resemble होती थी कहां पर rural banking में ठीक है treasury management को हटा दिया है जो आपका BFM का C module था वो यहां cover होता था financial advising को हटा दिया है तो यह जो five electives है अब आपको available will be discontinued from May June exam के बाद में अब आपके पास six जो है elective papers रह गए है और six में भी रूरल में उन्होंने एक चीज और जोड़ दिये कि the course we are on digital banking sell also from additional reading material for the set elective exam अगर मैं बात करूं digital banking का तो काफी कुछ वो पूछी रहे थे लेकिन अब उन्होंने यहां पर officially declare भी कर दिया तो अगर हम एक brief में देखते हैं कि इस समय छे कौन से पेपर रह गए हैं सबसे पहला है retail banking जो सबसे चूज किया था जो आपके जो भी टेक्नलोजी विल्कुल बैंक के अब यह से लेटेड है रूरल नावर्ट पनिमेंट जो की बेसल का पार कुछी मैनेजमेंट पेपर अब वाले तून में जो है यह से रहेंगे और इसके साथ-साथ जो है हमारी जो है classes जो है जो इसके साथ-साथ जो है हमारा जो है प्रमोशन की live classes भी हमारी चालू हो रही है तो उनको भी आप अटेंड कर सकते हैं और जो भी mobile application में जो offer था वो आज class खतम भी हो रहा है तो इसी के साथ हम लोग इसकी आप तयारी कर लिजे का आपको इलक्टिव में आप यह option मिलेंगे और आप साम को यानि की 10 बजे जो हमारी class promotion की free live class होती है उसमें आप attend कर सकते हैं thank you so much आज मेरे को यही information भी थी